आप आप लोग बुताओ कैसे हो हम अच्छा सबके तबियत ठीक है ना हम ओके वेरी गुड फ्लावर्स मैं कान हूँ अंत्रा मैम ओके सो माई जै फ्लावर्स बता सकते हो कि आज हम क्या करने वाले है हम आज हम एक एक्टिविटी करेंगे माई प्रैक्टिस बुक से हाँ ओके इसके लिए तो हमें माई प्रैक्टिस बुक चाहिए है ना ये देखो माई प्रैक्टिस बुक ये बुक जल्दी से ले आओ और साथ में एक पेंसिल और एक इरिज़र भी ले आना ओके ले आए हो अभी गूगल क्लाश्ट्रूम में जो पेज नमबर दिया हुआ है मम्मी या फिर पापा को बोलो आपको वही वाला पेज खोल कर दे ओके चलो हाभी बता सकते हो कि आज हम क्या एक्टिविटी करेंगे मैं बताओ ऑके बोल आफफ़ावर्स ये क्या है ओ है ना ओ के बाद पिर क्या चोटी आट ये क्या है बड़ी पिर बड़ी चोटी और ये क्यां है बड़ी बेरी गूट तो आज हम ये सभी अक्षर को लिखना प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, तो सब लोग जल्दी से तयार हो जाओ, अक्टिविटी कहने के लिए, ओके, तो चलो flowers, अक्टिविटी स्टार्ट करते हैं, ओके, चलो So flowers, यहाँ पर हम सभी अक्षरों को लिखेंगे, ठीक है, चलो बताओ ये क्या है, ओ है ना, फिर आ, छोटी इ, बरी इ, छोटी उ, बरी उ, ओके, सो ये सभी अक्षर को चलो finger से trace कर ले, कैसे, ओ कैसे trace करते है, एक आधा गोल निकालके, और एक आधा गोल निकालेंगे, है ना फिर क्या, फिर ऐसे करके, एक खरी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे, सो ओ, फिर आ को trace करे चलो, एक आधा गोल निकालेंगे, और एक आधा गोल, है ना, सेम तरीके से, फिर ऐसे करके, दो खरी रेखाय निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे, है ना, फिर छोटी इ, को trace कर चलो एक छोटी सी खरी रेखा फिर उसे जोर कर एक आधा गोल निकालेंगे फिर और एक आधा गोल निकालके ऐसे करेंगे है ना फिर मात्रा दे देंगे छोटी ए फिर बड़ी ए को भी सेम तरीके से चलो ट्रेस कर ले फिंगर से आप तो जानते ही हो ट्रेस कर लो फिर मात्र प्रिश देंगे चोटी बड़ी उओ सेम तरीके से ट्रेस करो फिर बीच में से ऐसे करेंगे है ना ओके चलो सो फ्लावर्स यहाँ पर हम यह सभी अक्षरों को लिखेंगे ठीक है चलो पेंसिल ले लो देखो मैंने पेंसिल ले लिए है फिर कैसे हाँ एक आधा गोल निकालके और एक आधा गोल निकालेंगे आप लोग तो लिख सकते हो जल्दी से लिखो मेरे साथ यह क्या है ओ है फिर से लिखेंगे सेम तरीके से एक आधा गोल निकालके क्या और एक आधा गोल निकालेंगे फिर ऐसे करके एक खरी रेखा है ना फिर मात्रा दे देंगे यह हमने क्या लिखे ओ है ना चलो फिर आ लिखते है चलो यहाँ पर सेम तरीके से ठीक है देखो एक आधा गूल निकाल के और एक आधा गूल निकालेंगे फिर ऐसे करके दो खरी रेखा है ना फिर देखो मांच्टा देदेंगे सो यह क्या है आ है ना ओके सो यहाँ पर भी लिख लेते हैं चलो आप भी मेरे साथ लिखो very good बहुत अच्छे है चलो फिर दो खरी रेखा निकालेंगे है ना फिर माच्चा दे देंगे सो यह क्या है आ है ना चलो अभी हम छोटी यह लिखेंगे ठीक है चलो कैसे मेरे साथ बोलो और लिखो एक छोटी सी खरी रेखा फिर उसे जोड कर एक आधा गोल निकालेंगे फिर opposite direction में और एक आधा गोल फिर ऐसे करके माच्चा दे देंगे है ना यह क्या है चोटी यह लिख लो यहाँ पर भी चलो एक छोटी सी खरी रेखा फिर उसे जोड कर एक आधा गोल opposite direction में और एक आधा गोल निकाल के ऐसे करके माच्चा दे देंगे है ना अब ही हम बड़ी यह को लिख लेते है सेम तरीके से है ना flowers जैसे छोटी यह हम लिखते है वैसे ही बड़ी यह को भी हमें लिखना है ना देखो माच्चा दे देंगे फिर क्या ऐसे करेंगे है ना चलो लिख लो देखो मैंने तो लिख लिए है अभी यह भी लिख लेते है चलो ऐसे करके हाँ और एक आधा गोल फिर ऐसे करें है ना फिर मात्रा दे देंगे और ऐसे करेंगे तो देखो बड़ी इतो हमने लिख लिए है ना चलो अभी छोटी उ को लिखेंगे चलो कैसे हाँ very good एक आधा गुल निकालेंगे फिर और एक आधा गुल निकालेंगे है ना फिर मात्रा दे देंगे सो यह क्या है छोटी उ? चलो सेम तरीके से और एक छोटी उ लिख लेते हैं मात्रा दे देंगे very good so हमने छोटी उ लिखे है न okay so ये क्या है बड़ी उ चलो flowers इसको भी लिख लेते है सेम तरीके से एक आधा गोल निकालेंगे और एक आधा गोल निकालेंगे फिर बीच में से ऐसे और एक आधा गोल है न फिर मात्रा दे देंगे बड़ी उ ऐसे लिखते है न चलो फिर से लिख लेते है एक आधा गोल निकालके उसे जोड़कर और एक आधा गोल निकालेंगे फिर बीच में से और एक आधा गोल ऐसे फिर मात्रा दे देंगे so हमने बड़ी उ को लिखे है न अभी flowers आपको सबी अक्षरों को सेम तरीके से यहाँ पर भी लिखना है ओके चलो जल्दी से आप लिख कर कंप्लीट कर लो ओके चलो so my dear flowers आज हमने क्या किये हाँ और से येस बड़ी उत तक आज हमने लिखना प्रैक्टिस किये है है ना ओके so तो आप तो आप लोगों को घर में भी प्रैक्टिस करना है है ना नहीं तो कैसे याद रहेगा है ना ओके चलो so my dear parents I would like to request you to submit this page on the google classroom so my dear flowers आज के लिए बस इतना ही ओके चलो take care of yourself love you all flowers bye